अभी हाल ही में हेपेटाइटिस बी और सी के खत्रे को लेकर डबलू एचो नेक रिपोर्ट जारी की थी रिपोर्ट में इसके कुल ग्लोबल मरीजों में भारत की साड़े 11 प्रतिशत से अधिक की इसेदारी बताई गई है दरसल हेपेटाइटिस बी और सी सीधे तौर पर लिवर से जुड़ी बिमारी है भारत में इसके साड़े 3 करोड से अधिक मरीज है एक आकड़े के मताबिक देश में हर साल 15 लाख ऐसे मरीज सामने आते हैं जिने लिवर में संक्रमन की समस्या होती है इन में से 5 लाख से जादा मामले लिवर सिरोसेस की होते हैं लिवर सिरोसेस से देश में हर साल 5 लाख से अधिक लोगों की मौत हो जाती है वही लिवर से जुड़ी सबी बिमारीों की बात करें तो इस से सालाना फुल 4 लाख लोगों की मौत हो जाती है यह आकड़ी वाकी चिंता जिनक है लिवर से जुड़ी बिमायों की बात करें तो इसमें लिवर कैंसर, लिवर सिरोसिस और फैटी लिवर सबसे ज़्यादा घातक होते हैं इसके अलावा हाल के साल में लिवर में हुने वाले इंफेक्शन के मामलों में भी बडोतरी हुई है भारत में लिवर खराब होने का सबसे बड़ा कारण खराब खानपान और शराब का सेवन है इसके बाद लिवर को खराब करने में डाइबिटीस एक बड़ी वज़ा है आकडों के माने तो देश में हर साल करीब धाई हजार लिवर ट्रांस्प्लांट होते हैं भारत में प्रतिक तीन में से एक व्यक्ती फैटी लिवर की समस्या से गरस्थ है जब कोलिस्ट्रॉल और ट्राइगली सराइट का स्तर नियंत्रित नहीं रहता है ये फैटी लिवर की वज़व बनता है पहले समझना होगा कि लिवर में कोई दिक्कत है तो उसके क्या सिगनल होते हैं लिवर इंफेक्शन की शुरुवात में पेट में काफी तेज दर्ध होनी की शिकायत होती हैं कई बार पेट में सूजन की समस्या होती हैं पैर के तलवे का गर्म रहना, स्किन पर लाल चकत्ते और खुजली की समस्या, यूरीन के रंग में बदलाव, लिवर के संक्रमन की ओर इशारा करते हैं खासकर तला भुना, मसालेदार, जंक, फूड और शराब का अधिक सेवन लिवर में सूजन की वज़़ बन सकता है पीने वालों के साथ, हेपटाइटिस B और C के मरीजों में लिवर कैंसर की होने का खत्रा जादा रहता है ऐसे में लिवर को हेल्थी बनाए रखने के लिए हेल्थी डायेट ले खान पान में मौसमी सबजियां और फल के साथ लो फैट डेरी प्रड़क का सेवन करें साथ ही शराप और जंग फूट से दूरी बना कर रखें वही अपने वजन को बढ़ने ना दी ये कुछ ऐसे सामाने उपाय हैं जो आपके लिवर को दुरुस्त रखने का काम करेंगे ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया